वालेकुम दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है formal charge. How we can calculate the formal charge of an atom in the molecule. एक molecule के अंदर एक एटम के ऊपर कौन सा charge आएगा, पॉजिटिव charge आएगा, नेगेटिव charge आएगा या कौन सा charge आएगा, उसको हम कैसे calculate कर सकते हैं, हमारा आज का टॉपिक ये है। इससे पहले हम देखेंगे कि formal charge होता क्या है, उसकी डेफिनेशन देखेंगे। डेफिनेशन ऑफ formal charge जो है हमारे पास, इसकी जो डेफिनेशन होगी उसको हम कैसे इसको डिफाइन करेंगे कि charge assigned, charge assign to an atom in a molecule. एक molecule के अंदर एटम के ऊपर कौन सा charge असाइन किया गया है उसको हम कहते होते हैं कि उसका ये formal charge है। ठीक हो गया। अब इसको formal charge को calculate करने का जो फार्मूला है वो क्या है, formal charge जो है एफ सी भी इसको कहते होते हैं। Formal charge को calculate करने का जो फार्मूला है हमारे पास वो है valence electrons, valence electrons minus non bonded electrons उसके बाद minus bonded electrons over two, bonded electrons over two. तो ये फार्मूला है formal charge को calculate करने का। ठीक हो गया। अब इसमें <clears throat> हम देखेंगे, एक एग्जाम्पल लेंगे, उसमें देखेंगे कि बॉन्ड उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जिस एटम का हमने formal charge निकालना है उसके जो है वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, उसके नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स उसके पास कितने हैं, और जो उसके पास बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कितने हैं, उनको टू पे डिवाइड करेंगे तो ये जो हमारे पास जो formal charge calculate हो जाएगा। जो फर्स्ट एग्जांपल है हमारे पास एन एच फोर। अब इसमें हमने नाइट्रोजन के ऊपर charge जो है वो find आउट करना है कि कौन सा charge है, पॉजिटिव charge है या नेगेटिव charge है। नाइट्रोजन का हमने ऊपर calculate करना है। ठीक हो गया। इसके लिए हम क्या करेंगे, नाइट्रोजन, ठीक हो गया, और इसके पास एक हाइड्रोजन ये, एक हाइड्रोजन ये, एक हाइड्रोजन ये और ये एक हाइड्रोजन। ठीक हो गया। अब इसमें जो नाइट्रोजन है हमने उसका formal charge calculate करना है। ठीक हो गया। Formal charge calculate करेंगे नाइट्रोजन का तो हमारे पास इसके नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, पहले सबसे valence electrons, number of valence electrons कितने होते हैं नाइट्रोजन के पास, five minus non bonded electrons इसके पास कितने हैं, कोई भी नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, zero minus bonded electrons two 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 and two, eight over two, तो ये हमारे पास कितना आएगा, five minus four is equal to plus one, तो जो नाइट्रोजन है उसके ऊपर क्या आएगा, प्लस वन आएगा। ठीक हो गया, ये हमारे पास आ गया इसका formal charge नाइट्रोजन का। ठीक हो गया। अगर हम सेकंड एग्जांपल देखें तो इसमें अगर हम एग्जांपल देखें इसकी एस ओ थ्री की, अगर सिंपल केस में एस ओ थ्री की स्ट्रक्चर देखें तो हमारे पास ये ऑक्सीजन के साथ डबली बॉन्डेड, इसमें हमने सल्फर का देखना है formal charge. सल्फर का वैलेंस इलेक्ट्रॉन सल्फर के सिक्स होते हैं, माइनस नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स इसके पास टू हैं, ये वाले टू इलेक्ट्रॉन्स माइनस जो ऑक्सीजन है इसके भी पास टू टू लोन पेयर्स होते हैं, टू लोन पेयर इसके पास, टू लोन पेयर इसके पास और टू लोन पेयर इसके पास। ठीक हो गया। अब इसके ये जो थे नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स थे, ठीक हो गया। अब हमने कर निकालने हैं bonded electrons over two. Bonded electrons कितने हैं इसके पास, ये टू टू टू, ये कितने हो गया ट्वेल्व। ठीक हो गया, ओवर सॉरी जो हमारे पास सल्फर होता है उसके वैलेंस सेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, सिक्स इसने यूज़ कर लिए, टू यहाँ पे, टू ये और टू ये, सिक्स के सिक्स इलेक्ट्रॉन्स यूज़ हो गए हैं और इसके पास नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो ज़ीरो हैं, कोई भी नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। और जो बॉन्डेड हैं वो हमारे पास कितने हैं, ये इसके पास ट्वेल्व बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, ओवर टू हम करेंगे तो हमारे पास जो बचेगा ये six minus six is equal to zero. तो जो हमारे पास सल्फर है उसके ऊपर कौन सा charge आ गया, ज़ीरो, इसके पास कोई भी charge इसके ऊपर नहीं है, ये न्यूट्रल है। ठीक हो गया। अगर इसी में हमने ऑक्सीजन का निकालना हो तो हम कैसे निकालेंगे, इस केस में ऑक्सीजन का हमने अब formal charge निकालना है। इसके ऑक्सीजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, सिक्स माइनस इसके पास जो नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कितने हैं, फोर माइनस बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स भी फोर हैं ओवर टू, तो ये हमारे पास six minus six is equal to zero. तो ये ऑक्सीजन जो है उसके ऊपर भी हमारे पास जो है formal charge जो इसका है वो ज़ीरो आ गया। ठीक हो गया। अगर हम इसकी थर्ड एग्जांपल देखें एस सी ओ टू की, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन के फोर इलेक्ट्रॉन्स और साथ two electrons of oxygen double bonded, अब इसके पास two electrons bond non bond electrons two, ये जिसके आगे स्ट्रक्चर आ गई। अब इसमें हमने ऑक्सीजन का निकालना है, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन और six minus non bonded electrons four minus bonded electrons कितने हैं फोर ओवर टू, तो ये हमारे पास क्या आएगा six minus six is equal to zero. हमने कार्बन का निकालना हो तो हम क्या करें, कार्बन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स फोर होते हैं minus non bonded electron zero minus जो हमारे पास बॉन्डेड हैं फोर ये और फोर ये एट ओवर टू, तो ये हमारे पास क्या आएगा four minus four is equal to zero. तो जो कार हमारे पास कार्बन है उसके ऊपर भी ज़ीरो Charge आएगा और ऑक्सीजन के ऊपर भी ज़ीरो Charge आएगा। ठीक हो गया। तो ये हमारे पास था formal charge. हम formal charge को कैसे calculate करते हैं, formal charge हमारे पास होता क्या है, तो इस दफ़ा इसको एक दफ़ा और रिवाइज़ करते हैं। हमारे पास जो formal charge होता है उसकी डेफिनेशन जो है, charge assigned, charge assigned to an atom in a molecule. Molecule के अंदर एक एटम के ऊपर जो Charge असाइन किया जाता है उसको हम कहते होते हैं formal charge. इसके जो फार्मूला है, formal charge का फार्मूला जो हमारे पास होता है valence electrons minus non bonded electrons minus bonded electrons over two. हमने अमोनिया का देखा है, इसमें नाइट्रोजन का हमने formal charge निकालना है। नाइट्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स फाइव होते हैं माइनस इसके नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स इसके इसमें ज़ीरो हैं, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स एट हैं, एट ओवर टू करेंगे तो हमारे पास ये five minus four is equal to plus one. S O three के केस में निकालना, इसकी और स्ट्रक्चर होती है हमारे पास, इसमें S O three two negative भी होता है, उस केस में हमारे पास टू ऑक्सीजन्स का जो आता है वो माइनस वन आता है, और जो एक ऑक्सीजन होता है उसका भी ज़ीरो आता है, और जो सल्फर होता है उसका भी हमारे पास Charge क्या आता है वो ज़ीरो Charge आता होता है। ठीक हो गया। तो इसमें उसके पास, उसके बाद हमारे पास ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड, इसमें भी हमने ऑक्सीजन का निकाला और कार्बन निकाला। ठीक हो गया। आपने ध्यान से देखना है कि इसके पास जो हमारे पास जो एटम है सेंट्रल मेटल एटम जिसका हमने निकालना है formal charge, उसके नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं उस स्ट्रक्चर के अंदर, और उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को का भी आपको पता होना चाहिए कि इसके, इसके, इस एटम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं। ठीक हो गया। और बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स को ध्यान से calculate करें और उनको टू पे डिवाइड करें तो हमारे पास formal charge होता है वो calculate हो जाएगा।